नमस्ते स्टूडेंट्स, डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। स्टूडेंट्स, सामाजिक विज्ञान विषय के अंतर्गत आठवीं कक्षा के इतिहास विषय के इस पाँचवें वीडियो में हम लोगों ने पिछले 200 साल के जो हमारे इंडस्ट्रियलाइजेशन है, जो कुटीर उद्योग हैं, इनका हमने अध्ययन किया। और पिछले 200 साल का जो पैटर्न है, उस पैटर्न को हमने समझने की कोशिश की। और आज हम जिस परिस्थिति तक पहुँचे हैं, जो औद्योगिक आर्थिक स्थिति हमारे सामने है, वो स्थिति विगत 200 वर्षों में किस प्रकार बदलाव के फ़ेज़ से गुजरते हुए यहाँ तक आई है, उसका हम लोगों ने अध्ययन कर लिया है। तो स्टूडेंट्स, अब हम लोग देखते हैं कि इस चैप्टर में कौन-कौन से प्रश्न हैं। तो जो प्रश्न इस चैप्टर में दिए गए हैं उनका तो हल हमें करना ही है, कुछ हम इनसाइड सवाल भी देखेंगे। तो चलिए अभी आप स्क्रीन पे फोकस कीजिए। देखिए आप स्क्रीन पर है शिल्प और उद्योग, craft and industries, standard eight, chapter number five. Students देखिए, सबसे पहले रिक्त स्थानों की पूर्ति है। पहला सवाल है सूरत बंदरगाह, फिर खाली जगह है, राज्य में स्थित है। तो बहुत सरल सा जवाब है इसका स्टूडेंट्स, इसका जवाब है गुजरात। वैसे मोटे तौर पर मैं बता दूँ कि सूरत एक महानगर है और ये महानगर अरब सागर के निकट ताप्ती नदी के मुहाने पर है। समय के साथ साथ इस महानगर का जो आकार प्रकार है या महत्व है, इसमें बहुत परिवर्तन आया है। कभी इसका महत्व कम रहा, कभी अधिक रहा। तो सत्रहवीं शताब्दी में यह काफ़ी महत्वपूर्ण शहर था। उस वक्त बम्बई, जिसको मुंबई या अभी हम कहते हैं बॉम्बे, या कलकत्ता या मद्रास यानी चेन्नई, ये शहर थे भी नहीं, यहाँ तक कि बेंगलोर भी नहीं था। उस वक्त सूरत था, उसको हम लोग डायमंड सिटी के नाम से भी पुकारते हैं, या हम लोग उसको टेक्सटाइल सिटी भी कहते हैं। ठीक है, और एक बात बता देता हूँ स्टूडेंट्स कि बिहार और झारखंड के अनेकानेक लोग वहाँ पे काम करते हैं और व्यापार भी करते हैं। हमारे यहाँ झारखंड में जो कपड़े आते हैं, बहुत संभव है कि वो कपड़ा सूरत का हो सकता है। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारे मोहल्ले में, गांव में कोई व्यक्ति ऐसा हो सकता है जो सूरत में रहता भी हो, वहाँ रह के काम करता हो। चलिए आगे देखते हैं। अगला सवाल है, टाटा स्टील की स्थापना में हुई थी। टाटा स्टील की स्थापना फिर खाली जगह है में हुई थी, है ना। तो टाटा स्टील की स्थापना जमशेदपुर झारखंड में हुई थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। पुर्तगाली भारत में सबसे पहले फिर खाली स्थान है पहुँचे। तो इसका स्टूडेंट्स उत्तर है कालीकट। और कालीकट जो है वो कहाँ पे है? ये केरल तट पे है, अरब सागर की ओर। ठीक है, ऐसे तो पूरा का पूरा जो केरल राज्य है वो अरब सागर की ओर ही उसका समुंदर है, है ना। यानी कि वो भारत के दक्षिण में है, लेकिन वो पश्चिमी समुद्र की ओर है। आप नक्शे में उसको देख सकते हैं। तो वहीं एक कालीकट नाम का स्थान है, वहीं पुर्तगाली सबसे पहले आए थे। अगला सवाल है स्टूडेंट्स, बुनकरों को किन समस्याओं का सामना करना पड़ रहा था? बुनकर यानी कि वीवर। तो जो वीवर्स थे उनको किस तरह के समस्याओं का सामना करना पड़ रहा था? यानी हम कब की बात कर रहे हैं? हम तब की बात कर रहे हैं जब औद्योगिक क्रांति यूरोप में हो गई थी और यूरोप से जो है टेक्सटाइल भारत में आने लग गए। तो हम लोग जानते हैं कि भारत का मलमल, भारत की जमदानी, भारत का खोसा, है ना, और बहुत तरह के ऐसे छींट, बहुत तरह के जो कपड़े हैं जिसकी यूरोप में धाक थी। लेकिन एक समय ऐसा भी आया जब औद्योगिक क्रांति के पश्चात जब सस्ते मूल्य पर भारत में कपड़े आने लगे, फैक्ट्रियों के बने हुए, तो भारतीय कपड़े जो है उसके सामने टिक नहीं पा रहे थे। और परिणाम ये हुआ कि ये जो बुनकर थे इन लोगों को काम मिलना भी बंद हो गया, चूँकि इनके कपड़े बिक नहीं रहे थे। ठीक है, तो इसको देखिए इस प्रकार से आप उत्तर लिख सकते हैं।
इंग्लैंड में बने सूती कपड़े ने 19वीं सदी की शुरुआत तक, 19वीं सदी की शुरुआत मतलब 1801 है ना, 1801 से लेकर के 1900 तक का जो समय है उसको 19वीं सदी कहेंगे, और 19वीं सदी की शुरुआत मतलब 1801, ठीक है। इंग्लैंड में बने सूती कपड़े ने 19वीं सदी की शुरुआत तक भारतीय कपड़े को अमेरिका, यूरोप और अफ्रीका के परंपरागत बाजारों से बाहर कर दिया था। क्यों बाहर कर दिया? क्योंकि यूरोप में जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री जो औद्योगिक क्रांति के पश्चात जो शुरू हुई, तो इसके चलते वो कपड़े जो हैं काफ़ी सस्ते भी थे और बहुत तेज़ी से भी बनते थे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। इसी वजह से भारत के हजारों बुनकर बेरोजगार हो गए। ब्रिटिश और यूरोपीय कंपनियों ने भारतीय माल खरीदना बंद कर दिया। बुनकरों को पेशगी देना माने एडवांस देना भी बंद कर दिया गया। इससे उनकी आर्थिक स्थिति बहुत खराब हो गई और कुछ ने तो अपना पेशा ही छोड़ दिया। ठीक है स्टूडेंट्स, इसको समझ रहे होंगे आप। चलिए आगे देखते हैं। अगला सवाल है, 18वीं शताब्दी में भारत में बुनाई के प्रमुख केंद्र कहाँ थे, माने कहाँ कहाँ थे? तो बंगाल के ढाका में, और ये ढाका अभी भले बांग्लादेश में है लेकिन पहले वो भारत में ही था। तो बंगाल के ढाका में, आंध्र प्रदेश के मसूलीपट्टनम में, गुजरात के सूरत में, केरल के कालीकट में, तमिलनाडु के तंजौर और नागापट्टनम में। स्टूडेंट्स इसके बाद भी होगा, जैसे कि जयपुर, सांगानेर, ये सब जो राजस्थान में है, सरहिंद में था और कई जगहों पे और भी थे, लेकिन ये मूल स्थान यही थे। आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स। वुड स्टील बेहतर क्यों माना जाता था? स्टूडेंट्स इसका उत्तर जो यहाँ लिखा हुआ है, इसके अलावा भी मैं कुछ बातें आपको बता देता हूँ कि दक्षिण भारत में परंपरागत तरीके से वुड स्टील बनाने का की विधि जो है वो भारतीय जानते थे, और इस स्टील में एक अलग तरह की क्षमता होती थी जिसका ज्ञान वहाँ के लोकल कारीगरों को था। तो ये मैसूर कर्नाटक क्षेत्र की हम बात कर रहे हैं। तो वहाँ पे जो तैयार होता था उसको वुड्स स्टील बोला जाता था, और ये इतना बेहतर माना जाता था कि इससे जब तलवार बनती थी तो इतनी सख्त और पैनी होती थी कि दुश्मन के लौह कवच को भी आसानी से चीर सकती थी। और एक बात और जान लीजिए, टीपू सुल्तान की जो तलवार है इसी स्टील से बनी हुई थी। तो इसको तो म्यूजियम में आप अभी भी देख सकते हैं। पहले यह लंदन के म्यूजियम में म्यूजियम में था, लेकिन अब भारत के ही म्यूजियम में है, ठीक है। और वुड्स स्टील पे स्टूडेंट्स दुनिया के कई देशों के वैज्ञानिक जो थे उन लोगों ने रिसर्च भी किया कि ये क्या बात है इसमें, लेकिन वो निष्कर्ष तक पहुँच नहीं पाए। उनको पता नहीं चला कि भारतीय कारीगर कौन सी विधि का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। भारतीय कैलिको कपड़े कहाँ बनाए जाते थे? स्टूडेंट्स, इसका उत्तर होगा कालीकट, यानी कि केरल में। आगे बढ़ते हैं। पटोला बुनाई का काम कहाँ होता था? तो पटोला बुनाई का जो काम है वो सूरत में, अहमदाबाद में और पाटन में होता था। इसमें तंजौर नागापट्टनम नहीं होगा, ढाका बंगाल में तो मलमल जिसको मसलिन बोलते हैं, और कालीकट केरल में कैलिको बनता था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। भारत में पहली सूती वस्त्र की मिल कहाँ स्थापित हुई? स्टूडेंट्स, इसका उत्तर होगा मुंबई में। ठीक है, आगे है, भारत में पहला लोहा इस्पात उद्योग का कारखाना कहाँ खोला गया? इसका जवाब होगा जमशेदपुर। हम लोग जानते हैं कि जमशेद जी टाटा के जो बड़े पुत्र थे दोराब जी टाटा, तो वो अमेरिकी जियोलॉजिस्ट्स को लेकर के बहुत लंबे समय तक जो है पूर्वी भारत के विभिन्न राज्यों जैसे झारखंड क्षेत्र या छत्तीसगढ़ में उन्होंने खोज करवाई, पता करवाया कि आयरन का जो अयस्क है वो कहाँ मिलेगा। तो इस क्रम में आयरन का जो अयस्क है पहले तो छत्तीसगढ़ में मिला था, लेकिन छत्तीसगढ़ में पानी के अभाव के कारण वहाँ नहीं खोला गया। तो बाद में आपको पता है कि झारखंड राज्य के पश्चिमी सिंहभूम जिले के नोआमुंडी और उड़ीसा राज्य के क्योंझर जिले के जो जोड़ा माइंस हैं, तो उन माइंस से जमशेदपुर को आयरन अयस्क की सप्लाई होने लगी। और इसी तरह से वेस्ट बोकारो कोलियरी से कोयला इत्यादि, जामाडुबा का नाम आप लोगों ने सुना होगा, वहाँ से जमशेदपुर के की जो फैक्ट्री है उसको कोयला भी मिलने लगा। और उड़ीसा में जो गुरु महिषनी की खाने थी अभी वो बंद हो गई, वहाँ से भी अयस्क आते थे। तो इस तरह से जमशेदपुर का प्लांट शुरू हुआ और ना सिर्फ शुरू हुआ बल्कि ये एशिया का, आज तो विश्व का एक महत्वपूर्ण ये आयरन प्रोडक्शन यूनिट मानी जाती है जमशेदपुर की फैक्ट्री। तो जमशेदपुर जो है वो पश्चिमी सिंहभूम ज़िले में है, याद रखना है स्टूडेंट्स। बोकारो का कारखाना भी है लेकिन वो आज़ादी के बाद बना है, ठीक है। भिलाई का जो इस्पात कारखाना है वो भी आज़ादी के बाद बना है और राउरकेला वाला भी, है ना। स्टूडेंट्स, याद रखने के लिए मैं आपको बता दूँ, बोकारो का जो स्टील प्लांट है वो रूस की सहायता से बना है, ठीक है। और जो राउरकेला का जो स्टील प्लांट है वो ये जर्मनी के सहयोग से बना है, है ना। और जो भिलाई का स्टील प्लांट है जो कि छत्तीसगढ़ में है, पहले मध्य प्रदेश हुआ करता था, तो वो भी रूस की सहायता से बना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। स्वतंत्र भारत में सन उन्नीस में भारी इंजीनियरिंग मैन्युफैक्चरिंग प्लांट कहाँ लगाया गया? स्टूडेंट्स, जिसको हम लोग बोलते हैं एचईसी, क्या बोलते हैं? एचईसी, है ना। हेवी इंजीनियरिंग कॉरपोरेशन जो है ये बना रांची में, यानी कि झारखंड राज्य की जो राजधानी है, ठीक है। विशाखापत्तनम इसका उत्तर नहीं होगा। जमशेदपुर तो आप जान रहे हैं वहाँ स्टील की फैक्ट्री है, लेकिन एचईसी वहाँ नहीं है। और छपरा बिहार, यहाँ तो ऐसा कोई प्लांट है नहीं। अगला सवाल है स्टूडेंट्स, छत्तीसगढ़ में अगरिया समुदाय के लोगों ने एक पहाड़ी पर स्थित लौह अयस्क के खदान का पता लगाया था। इस खदान से किस आधुनिक स्टील फैक्ट्री को आज लौह अयस्क प्राप्त होता है? तो इसका उत्तर होगा भिलाई स्टील प्लांट। स्टूडेंट्स, इस प्रश्न को भी खास करके आप लोग याद रखिएगा कि जब जमशेदपुर में, या यूँ कहें कि टाटा स्टील के द्वारा जब फैक्ट्री खोले जाने का जो प्रयास चल रहा था, उस प्रयास के क्रम में जब दोराबजी टाटा और एक अमेरिकन जियोलॉजिस्ट जब क्षेत्र में घूम रहे थे, तो वो घूमते घूमते चले गए थे छत्तीसगढ़ के जंगलों में। तो वहाँ पर उनको अगरिया समुदाय के लोग मिले जो कि अपने सर पे आयरन का जो अयस्क है उसको ढो ढो कर ला रहे थे। तो जो उनसे पूछे कि कहाँ से ला रहे हैं, तो उन्होंने एक पहाड़ी की ओर इशारा कर दिया। तो जब उस पहाड़ी को उन लोगों ने देखा तो वहाँ पे आयरन की बहुत बड़ी डिपॉजिट थी। तो आज जो भिलाई का स्टील प्लांट है ना, तो उसी लौह अयस्क के खदान से वहाँ पे लौह अयस्क की सप्लाई होती है, ठीक है। ये बहुत महत्वपूर्ण सवाल है स्टूडेंट्स। अगला सवाल है, सूती वस्त्र उद्योग के मैकेनाइज्ड प्रोडक्शन के लिए स्पिनिंग जेनी का आविष्कार किसने और कब किया? इसका उत्तर होगा जॉन के और सत्रह में। सत्रह याद रखने का तरीका याद रखिएगा स्टूडेंट, सत्रह में ही बक्सर का युद्ध हुआ था, ठीक है। और स्पिनिंग जेनी क्या है? एक मशीन है, है ना, जो टेक्सटाइल फैक्ट्री, जो सूती वस्त्र का जो उद्योग है उसको मैकेनाइज्ड करने में यह बहुत बड़ी बड़ा रोल अदा करता है।
आगे है, मलमल के कपड़े भारत में कहाँ बनते थे? तो ढाका में, जानते होंगे। तो ठीक है स्टूडेंट्स, मुझे जहाँ तक लगता है कि आप सारे प्रश्नों के उत्तर समझ गए होंगे और कुछ इनसाइड सवाल यदि आपके मन में आ रहे हैं तो उनको आप खुद से भी हल करने की कोशिश कीजिए। ठीक है स्टूडेंट्स।